नमस्कार, आप देख रहे हैं स्पेशल Coverage News. मैं हूँ आपके साथ शिव कुमार मिश्रा। भारत में आज किसानों ने किसान बिल को लेकर भारत बंद का आयोजन किया है। तो ये तस्वीरें हम आपके सामने उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद से लेकर आ रहे हैं, जहाँ आपको इंदिरापुरम का ये नज़ारा दिखा रहे हैं, जहाँ आप देख पा रहे हैं कि मार्केट में इक्का दुक्का दुकानें खुली हैं और ज़्यादातर मार्केट यहाँ बंद नज़र आ रहा है। ये देखिए सामने एक साइकिल की दुकान खुली हुई है। तो मार्केट में अंदर गलियों में भी सन्नाटा छाया हुआ है। ग्रोसरी की दुकानें खुली हैं, एक आध कपड़े की दुकान खुली है और ये देखिए मार्केट में लगभग लगभग साठ परसेंट लोग बाजार बंद किए हुए हैं। जबकि कई जगह आपको देखने को मिलेगा कि दुकानें बिल्कुल बंद हैं। टाइम अब लगभग साढ़े ग्यारह बजने जा रहे हैं। किसानों ने चक्का जाम का जो प्रदर्शन की बात की थी वो ग्यारह बजे से शुरू किया था। तो ग्यारह बजे से तीन बजे तक ये देखिए पूरे का पूरा मार्केट बिल्कुल एकदम चाक चौबंद बंद है। जहाँ उत्तर प्रदेश सरकार इस बंद को विफल करने का पूरा प्रयास कर रही है, वहीं किसान इस आंदोलन को सफल बनाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाए हुए हैं। अब मार्केट में ये इंदिरापुरम शुक्र बाजार की ये तस्वीरें हैं, जहाँ सब्जी की दुकानें कुछ ठेले लगे हुए हैं और ये पूरा मार्केट आपको लगभग लगभग अस्सी प्रतिशत बंद दिखाई दे रहा है। सामने ये डेली बेसिस वाले जो बेचारे कामगार हैं वो अपनी रेडी पटरी की दुकानें जो हैं वो खोले हुए हैं। ये सब जो आप देख रहे हैं मार्केट बंद है और सन्नाटा उतना नहीं है, लेकिन लोग आवाजाही कर रहे हैं। अगर बात एन एच ट्वेंटी फोर की करेंगे तो वहां बिल्कुल सन्नाटा है, क्योंकि किसानों ने यूपी गेट पर बिल्कुल चाक चौबंद कर रखा है। इस पूरे किसान आंदोलन में जहां उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा किसान संगठन भारतीय किसान यूनियन नेतृत्व कर रहा है, तो ऐसे भारतीय किसान यूनियन की तरह के देश के लगभग 40 से ज्यादा संगठन आज इस भारत विरोधी किसान विरोधी बिल को लेकर भारत बंद का आयोजन कर रहे हैं। वहीं इस भारत बंद आयोजन में देश की ज्यादातर विपक्षी पार्टियां खुलकर आ गई हैं, जबकि एनडीए के भी कुछ सहयोगी दल इस आंदोलन का समर्थन कर रहे हैं। राजस्थान की राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के सांसद हनुमान बेनीवाल ने तो धमकी दे दी है कि अगर किसानों के आंदोलन को लेकर कुछ जल्द ही निर्णय नहीं लिया गया तो हम एनडीए छोड़ने को मजबूर होंगे। ये आपको राजहंस प्लाजा का मार्केट दिखाई दे रहा है, जहाँ इक्का दुकान, इक्का दुक्का दुकानें खुली हुई हैं और ये सामने आदित्य मॉल है, जहाँ लगभग इक्का दुक्का दुकानें खुल रही हैं और पूरा मार्केट में सन्नाटा है। तो सामने ये दूसरा क्षेत्र है और लगातार हम आपको ये असलियत जो मार्केट की है भारत बंद के दौरान वो आपको दिखा रहे हैं। अगर हम किसानों को लेकर बात करें तो किसान जो एमएसपी को लेकर लड़ रहा है वो इसकी एक वाजिब हक की लड़ाई है। किसान का गेहूँ 1600 से लेकर 1800 रुपया प्रति क्विंटल बिकता है। उसी गेहूँ को पीटने के, पीसने के बाद जो बड़ी बड़ी कंपनीज़ हैं वो 35 से रुपए से लेकर 40 रुपए तक आटा की बिक्री करती हैं और उनका अपना एक एमआरपी होता है। जब 16 रुपया या 17 रुपया किलो खरीदे गए गेहूँ का एक एमआरपी 36 रुपए में तब्दील हो जाता है तो किसानों की एमएसपी को लेकर मांग गलत कहाँ है? और सरकार को इसे मान लेने में ही एक बेहतर भलाई है, क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि किसान को अगर एमएसपी की गारंटी नहीं मिलेगी तो वो वास्तविक आज के दौर में बर्बाद हो चुका है। हम आपसे एक छोटा सा सवाल करते हैं, जिस देश में बिजलरी की बोतल बीस रुपया लीटर बिकती हो, वही किसान अगर मक्का बोता है तो एक घंटे में जो सौ रुपया लीटर का डीजल फूंक कर उस मक्का को तैयार करता है, उस एक बीघे में कई हज़ार बिजलरी बोतल पानी यूज़ हो जाता है। और उसके बाद उसकी मक्का की कीमत आज की तारीख में सिर्फ़ ग्यारह सौ रुपया प्रति क्विंटल है। अगर ग्यारह सौ रुपया प्रति क्विंटल की दर से उसकी मक्का बिकेगी तो उसके पास आत्महत्या या बर्बादी के अलावा कोई दूसरा चारा नहीं होगा। न तो वो अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दे पाएगा, न अपने परिवार को अच्छा भोजन मुहैया करा पाएगा। उसके पास हो गया तो सिर्फ़ और सिर्फ़ भूखमरी का आश्वासन। बच्चों को झूठा आश्वासन देकर सिर्फ़ शाम को सांत्वना की नींद सुलाता रहेगा और खुद खेत में बरसात, जाड़े सबकी बिना परवाह किए हुए अपना जीवन यापन करता रहेगा और यूँ ही गुजरता रहेगा इसी दास्तां से। सरकार को किसानों की कुछ मांगों को मानकर ये भारत बंद आंदोलन या किसानों का दिल्ली घेरो आंदोलन ये बंद करना चाहिए। हालाँकि सरकार से कल कुछ संगठन मिले हैं जिन्होंने इस सरकार के पूरे कारनामे का समर्थन किया है। अब वो कौन किसान हैं जो सरकार के इस कानून का समर्थन करते हैं और वो कौन से किसान नहीं हैं जो इस पूरे कानून का विरोध करते हैं। आखिर ये क्या राज है, ये अब तक समझ में नहीं आया है। जहाँ छोटे से बड़े लेकर कई बड़े कलाकार और कई बड़े नेता इस आंदोलन का खुलकर समर्थन कर रहे हैं, तो वहीं कई लोग इस आंदोलन के मुखर विरोध में खड़े हो गए हैं। आंदोलन का जो मुखर विरोधी चेहरा है वो सिर्फ केंद्र सरकार और एनडीए की सहयोगी पार्टियाँ हैं, बाकी सभी दल धीरे धीरे करके जुटते चले आ रहे हैं और सरकार इस पूरे आंदोलन का जो लुब्बो लुआब है वो विपक्षी दलों के ऊपर रखना चाहती है, ताकि ये आंदोलन विपक्षी लोगों के नाम दिखाकर और एक बार फिर ये साबित हो जाए कि आंदोलन विपक्षियों ने कराया है। लेकिन जो असलियत है उससे हम भी रूबरू नहीं होना चाहते हैं। इस देश का जो, चाहे वो गाजियाबाद का रहने वाला है, चाहे वो दिल्ली का रहने वाला है, सौ प्रतिशत लोग ग्रामीण अंचलों से आए हुए किसानों के बेटे हैं, चाहे वो दिल्ली पुलिस के सिपाही हैं, चाहे यूपी पुलिस के वो सिपाही हैं जो जो इस पूरे आंदोलन को संभाल रहे हैं, आंदोलनकारी हैं। ये दिल्ली का, ये इंदिरापुरम इलाका है गाजियाबाद का, जो आप देख रहे हैं, मीनू ललित नौरंग जी, ये दिल्ली का, गाजियाबाद का इंदिरापुरम इलाका है। आप इस आंदोलन को लेकर हर छोटे बड़े की एक पूरी भूमिका नजर आ रही है। अगर किसान की हालत सुधर जाएगी तो हमें किसी बड़े काम की आवश्यकता नहीं है। जहाँ कोरोना की मार के चलते अधिकतर किसान परिवार के कामगार जो दिल्ली में मजदूरी का या सिक्योरिटी सर्विसेज में गाइडगिरी का कार्य कर रहे थे, वो सभी वापस अपने घर पहुँच चुके हैं और वहाँ रहकर खेती का काम कर रहे हैं और उस खेती के काम से अपने परिवार को पाल रहे हैं। तो मेरा मानना है कि ये सब करके हम एक बढ़िया मैसेज दें, किसानों के आंदोलन के साथ खड़े हैं या ना खड़े हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन अगर किसान खुशहाल रहेगा तो हम निश्चित तौर पर निश्चित तौर पर कुछ न कुछ बड़ी कामयाबी ले लेंगे और एक बड़े मुद्दे से जुड़ जाएँगे, क्योंकि किसान जब खुशहाल रहेगा तो हमें किसी भी अन्य बड़े प्रोजेक्ट की आवश्यकता नहीं है। हमारे देश में 60 प्रतिशत लोग खेती किसानी से जुड़े हुए हैं, जिनका मुख्य मुख्य काम खेती और किसानी है। सबसे बड़ी बात आपको बता दें, इस देश में जब तक किसान की हालत नहीं सुधरेगी, हमारे आर्थिक हालात सुधरना बहुत ही मुश्किल और नामुमकिन है। अब जो दिल्ली से और अन्य बड़े प्रांतों से बाहर निकले हुए कामगार हैं, वो आपको फिर हम बताते हैं कि वो घर जाके खेती कर रहे हैं और जब खेती करेंगे, सत्तर और अस्सी रुपया लीटर डीजल फूंक कर वो किस भाव अपनी फ़सल तैयार करेंगे और जब उसका कोई एमएसपी निर्धारण नहीं होगा तो क्या वो बेच पाएँगे? मैं इस मामले में हमारे सभी फेसबुक दर्शक जो हमसे जुड़े हुए हैं, वो हमें लिखें और बताएँ, क्या किसान को एमएसपी नहीं मिलनी चाहिए? क्या किसान को अपनी फ़सल का वाजिब मूल्य नहीं मिलना चाहिए? अगर ये सरकार विरोधी ऐलान है तो बिल्कुल गलत है, और अगर किसान को उसकी फ़सल का मूल्य वाजिब मिलना चाहिए, उसकी फ़सल की वास्तविक कीमत मिलनी चाहिए तो ये आंदोलन आप सब शामिल होकर इस आंदोलन को सफल बनाएँ ताकि किसान की हालत सुधरे। भारत हमेशा कृषि प्रधान देशों में गिना जाता है, और जब कृषि प्रधान देश अपनी हालात सुधारने में नाकाम दिख रहा है तो उसके पास सिर्फ़ एक ही युक्ति होगी, वो होगी किसान की सुधरती माली हालात। किसान की जब हालात सुधर जाएगी तो देश को विश्व गुरु बनने से कोई नहीं रोक सकता है। सिर्फ़ बड़े लोगों के ऐलान से विश्व गुरु नहीं बना जा सकता है। विश्व गुरु तभी भारत बनेगा जब निचले पायदान से लेकर ऊपर के पायदान तक हर आदमी शाम को बढ़िया भोजन, बढ़िया कपड़े और बढ़िया जीवन यापन करेगा। उस दिन भारत को कोई विश्व गुरु बनने से नहीं रोक सकता है। विश्व गुरु मंच पर खड़े होकर नहीं बन सकता है। विश्व गुरु बिना आर्थिक हालात सुधारे नहीं बना जा सकता है। बना जा सकता है तो सिर्फ़ इस देश के किसान की हालात सुधारने के बाद विश्व गुरु बना जा सकता है। और विश्व गुरु बनने के लिए सिर्फ़ जिम्मेदार है तो इस देश का किसान। किसान के 2014 से और 2016 तक के जो आत्महत्या के आंकड़े थे बहुत ऊँचे थे। चार हज़ार लगभग चालीस हज़ार के समथिंग किसानों ने उन दो वर्ष में आत्महत्या की। उसके बाद सरकार ने 16 से उस एनसीबी रिपोर्ट को रोक दिया है, जिसमें हम जानकारी नहीं मिल पा रही है कि अब तक कितने किसानों ने आत्महत्या की। क्या किसान के हिस्से में सिर्फ़ और सिर्फ़ आत्महत्या है? वो बैंक से कर्ज ले ले, वो साहूकार से कर्ज ले ले, अपनी फ़सल तैयार करे, अस्सी रुपया लीटर डीजल फूके और उसके बाद एक पेड़ पर लटक कर और वो पेड़ पर लटककर वो फांसी के फंदे पर झूल जाए। क्या यही है किसानों की किस्मत में ये लेखा जोखा? हम आपको बड़ी असलियत से रूबरू कराते हैं। किसान दिन और रात मेहनत करके अपनों बच्चों से किस तरीके से जुड़कर बच्चों को साथ लेकर इस भीषण ठंड में, भीषण गर्मी में, लू में, लपट में कैसे जाके और वो अपने बच्चों का पेट भरता है और आपके लिए गेहूँ, चावल और सब कुछ तैयार करता है। लोग कहते हैं कि पंजाब से आवाज़ उठी है क्योंकि पंजाब में केंद्र, पंजाब में कांग्रेस की सरकार है। अरे भाई, किसान न किसी सरकार का होता है, न किसी पार्टी का होता है। अगर किसान ने अपने हालात नहीं सुधारे तो इस देश में बर्बादी से कोई रोक नहीं सकता है। देश किस स्थिति में चला जाएगा कहा नहीं जा सकता है। किसान का यही बाजरा पिछले वर्ष बाईस सौ रुपया प्रति क्विंटल बिक रहा था। किसान ने सोचा कि ढाई हज़ार बिक सकता है, चौबीस सौ बिक सकता है। उस किसान ने अपना बाजरा आज की तारीख में एक हज़ार रुपया बेचा है। क्या एमएसपी की आवश्यकता नहीं है? उसी बाजरे के आटे को अगर आप दिल्ली में खरीदते हो तो तीस रुपया किलो मिलता है। क्यों? उसकी एमआरपी फिर कौन नियत करता है? किसान की सरसों चालीस रुपया, तीस रुपया किलो बिकती है और उसी का निकला हुआ तेल एक सौ तीस रुपया एमआरपी पे बिक रहा है। कौन करता है एमआरपी तय? और जब एमआरपी तय होती है तो किसान के एमएसपी की क्यों बात नहीं कही जाती? क्यों नहीं किसान की बात सुनी जाती है? आखिर कौन है वो लोग जो किसान की हालातों को आगे बढ़ने से रोक रहे हैं? कौन है वो लोग जो किसान की दुर्दशा से निकलने के लिए दोषी हैं? और कौन है वो लोग जो झूठे आश्वासन देकर किसान का वोट लेते हैं और उसी वोट को लेकर के, किसान के विरोधी बिल के सरकार में बैठकर पास करते हैं? आखिर किसान के लिए जिम्मेदार कौन होगा? क्यों नहीं बात करते हैं किसान की? सदन में जाते हैं तो किसान की बात नहीं करेंगे, ज़मीन पे आएँगे तो किसान के सबसे हित की बात करेंगे, उसके गन्ने के मूल्य की बात करेंगे, उसके गन्ने के भुगतान की बात करेंगे, उसके एमएसपी की बात करेंगे। और जब सरकार में बैठे होंगे, चाहे वो कांग्रेस की सरकार हो, चाहे वो बीजेपी की सरकार हो, तो सब जाकर इसका क्यों विरोध करते हैं? आज छह वर्ष से मोदी सरकार है, उससे पहले तो कांग्रेस की सरकार थी, क्यों नहीं एमएसपी का निर्धारण हुआ? कौन है इसका जिम्मेदार? किसान इन सबको खुले दिमाग से सोचे और समझे, फिर एक अपनी रणनीति बनाए। ये फिर किसान के द्वार पर अपना माथा टेकेंगे आने वाले दो साल बाद। हर चुनाव में आकर ये ज़मीन पर सर पटकते हैं, किसान के आगे भीख मांगते हैं, किसान के लिए नई नई लोक लुभावनी योजनाएँ लाते हैं, उसके खाते में पैसा ट्रांसफ़र की बात करते हैं, उसके किसान गन्ना भुगतान की बात करते हैं। और जब सत्ता में बैठते हैं तो अपने मद में चूर होकर सबको भूल जाते हैं और सिर्फ़ याद रहता है अपना स्वार्थ, अपने लोगों का स्वार्थ। फिर कहाँ चला जाता है वो किसान, फिर कहाँ चला जाती है किसान की गरीबी, और फिर कहाँ किसान की बर्बादी, और कहाँ किसान की आत्महत्या।
जब विरोध में होते हैं तो हम कहते हैं किसान बर्बाद कर दिया इस सरकार ने, और जब हम सत्ता में होते हैं तो कहते हैं किसान इसने बर्बाद कर दिया। आखिर किसने बर्बाद किया है? किसान ने तो किसी को बर्बाद नहीं किया है। किसान तो अपना वोट उसी दिन देना जाता है जिस दिन मतदान होता है। सरकार आपकी उसी दिन नियत करता है जिस दिन वोट पड़ता है। लेकिन आप उसके लिए क्या करते हैं? सोलह रुपया, सत्रह रुपया क्विंटल, सत्रह रुपया किलो गेहूँ बेचकर वो उसी आटा को दिल्ली में जब उसका बच्चा जाके वहाँ कुछ सर्विस करता है तो छत्तीस रुपया किलो खरीदता है, चालीस रुपया किलो खरीदता है और उसे बताया जाता है इसमें कुछ अच्छा मिलाया गया। क्या मिलाते हैं ये लोग? क्या इसमें डेवलप करते हैं? कल शहद की जाँच कराई गई है तो सभी बड़े कंपनीज़ के शहद फर्जी पाए गए हैं। कहाँ है सरकार की वो मोनोपोली? कहाँ सरकार चेक करती है? लेकिन किसान अस्सी रुपया लीटर का डीजल लेकर जो फ़सल तैयार करेगा, वो उसकी एक हज़ार रुपया क्विंटल बिकेगी। मक्का एक हज़ार रुपया क्विंटल बिक रही है। एक अमूमन मक्के में आठ से नौ पानी लगते हैं। एक पलेवट होती है। उस पलेवट में अगर दस पानी हो गई, एक बीघे में कम से कम एक से डेढ़ लीटर डीजल लगता है। अगर डेढ़ सौ रुपया प्रति बीघे के औसत से वो फ़सल तैयार कर रहा है, वो उसके बाद दस पानी लगते हैं तो पंद्रह सौ रुपया में वो पानी पानी दे रहा है। उसके बाद उसकी फ़सल, बीज, खाद और उसकी मेहनत, उसकी ज़मीन, सब कुछ अलग है। और उसके बाद उसकी कीमत ग्यारह सौ रुपया है। क्यों नहीं बोल देते हो कि वो अपनी बंजर खेती कर दे और उसमें कुछ ना करे और अपने सब घर को बैठ के उसी में आत्महत्या कर ले? वो कर्ज में दब जाता है, उसकी बेटी की समय पर शादी नहीं होती है, बेटे की समय पर शादी नहीं होती है, बेटे को समय पर शिक्षा नहीं मिलती है, लेकिन फिर भी इस देश को पीछे करने में कौन दोषी है? सिर्फ़ किसान। आज किसान के लिए कई संगठन आ गए हैं, वो सरकार से मिल रहे हैं, कह रहे हैं बिल बहुत अच्छा है। कुछ लोग कह रहे हैं बिल बहुत खराब है। आखिर किसान आपस में तो डिसाइड कर सकते हैं। जो लोग आज इनको लेकर, किसानों को लेकर अपने पद्म विभूषण और ये सब पुरस्कार वापस कर रहे हैं, वो आज देश विरोधी हो गए। आखिर ये कब तक चलेगा? हम लोग क्यों नहीं बैठ के एक बढ़िया सी बात करते हैं, किसानों के बीच बैठ के क्यों बुला रहे हो बार बार उन्हें अंदर? आइए और किसी चौराहे पर उनकी सुनिए बात और उनकी जो डिमांड है वो पूरी करिए, वो अपने घर वापस चले जाएँगे। ऐसा कौन सा आदमी आज आंदोलन को 12 से 14 दिन होने जा रहे हैं और इस भीषण ठंड में सड़क पर रहकर खाना बना रहे हैं, खा रहे हैं और उसके बाद आपके लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, सिर्फ़ अपनी कीमत के लिए, वो आपके लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। अगर उनके कीमत आज एमएसपी अठारह रुपया हो जाएगी तो परसों आप भी लड़ाई लड़ेंगे कि हम छब्बीस रुपया किलो से ऊपर आटा नहीं खरीदेंगे, हम सौ रुपया किलो से ऊपर तेल नहीं खरीदेंगे। जिस दिन ये सब करने लगे उस दिन किसी जागरूकता की ज़रूरत नहीं है, किसी सरकार की ज़रूरत नहीं है। उस दिन आपके कहे मुताबिक हर चीज़ का एमआरपी होगा, हर चीज़ की एमएसपी होगी। कोरोना के दौरान जो दवाइयों की कीमत में इतनी भारी वृद्धि देखी गई, वो क्या है?
अगर इसी तरीके से सभी समाचार एजेंसी, सभी समाचार चैनल इन सब बातों पर बहस नहीं करेंगे, वो अभी कुछ ये दिखाएँगे कि भारत विरोध विरोध, भारत बंद जो था वो असफल रहा, भारत विरोध था, विरोध बंद था वो विफल रहा। कुछ दिखाएँगे किसानों ने कई जगह तोड़फोड़ की, लेकिन कोई ये गरीब उस किसान की ये दिखा रहा है कि उसके घर में उसकी पत्नी बीमार है और वो इस समय आंदोलन में सड़क पर बैठा हुआ है। आखिर ये जो हजारों लोग, लाखों लोग दिल्ली में इस समय आंदोलन कर रहे हैं, ये किसी पार्टी के द्वारा भेजे हुए नहीं हो सकते हैं। हो सकते हैं कुछ लोग इसमें ऐसे भी हों, हो सकते हैं इस आंदोलन कोई लोग करा रहे हो, पीछे से कुछ लोगों को सह दिए हुए हैं, लेकिन ये तो खुली बात है कि वो पंद्रह सौ रुपया एक बीघे मक्के पर, मक्का पर पैसा खर्च करके वो हजार रुपया क्विंटल मक्का बेच रहा है। वो दो हजार रुपया बीघा खर्च करके वो बारह सौ रुपया में अपना धान बेच रहा है और जो अठारह सौ रुपया में बेच के आ रहा है सरकारी एजेंसी पे, वो पिछले डेढ़ महीने से किसी किसान के पैसे नहीं मिले हैं। कल बरेली में एक बड़ा घोटाला पकड़ा गया है, जहाँ का वो पीसीएस का जो खरीदार था सरकारी कर्मचारी, वो करोड़ों रुपए की इधर से उधर कर चुका है। फर्जी खरीद दिखाकर किसानों का गला घोंट चुका है। और 80 प्रतिशत जो किसानों की योजनाएँ सरकार के द्वारा जमीनी स्तर पर लॉन्च की जाती हैं, वो इसी तरीके से फेल होती हैं। चाहे वो किसान बीज की हो, सरकार कहती है कि हम ब्लॉक स्तर से आपको बीज मुहैया कराएँगे, वो सारी फर्जी कंपनीज के बिल लगते हैं। किसान के पास जो एक किलो बीज का पैकेट आता है, वो <coughs> गाँव के प्रधान या किसी एक जिम्मेदार व्यक्ति को, वो वहाँ का एडीओ, वहाँ का ग्राम पंचायत विकास अधिकारी एक व्यक्ति के घर एक पैकेट दे आता है और पूरे गाँव की हाजिरी लगाकर वो सारा बीज उसी एजेंसीज को वापस कर दिया जाता है। ये आपके हालात बदलने के कारण है। क्यों नहीं डीजल सस्ता कर रहे हैं? जब डीजल सस्ता आ रहा है तो डीजल आप इन्हें सस्ता दीजिए, डीजल महँगा है तो आप इन्हें महँगा दीजिए। जरूरी है कि पूरे देश के नुकसान की भरपाई अकेले सिर्फ डीजल से की जाए। इस देश की डीजल की जो भी बिक्री होती है उसका 40 प्रतिशत डीजल किसान प्रयोग करता है, और जब किसान प्रयोग करता है तो किसान की जो जरूरत की चीजें हैं, अभी हम कुछ देर में दिल्ली गेट पर भी पहुंचेंगे, वहाँ से आपको पूरा नजरिया दिखाएँगे। इस समय हम शहर के जायजा ले रहे हैं कि भारत बंद में आज आम व्यापारी, आम व्यक्ति कितना समर्थन कर रहे हैं किसानों का, क्योंकि किसान अगर बर्बाद हो गया तो निश्चित ही आप भूखे मर जाएँगे। इस 135 करोड़ जनसंख्या को जो गिनी जाती है वो आज 150 करोड़ के लगभग होने जा रही है। ये 150 करोड़ भूखे मर जाएँगे अगर इनकी बात नहीं सुनी गई। इन्होंने फसल का उगाना अगर बंद कर दिया तो आप भूख से मर जाएँगे। इन्होंने सब्जी पैदा नहीं की तो भूखे मर जाएँगे। इन्होंने गेहूँ पैदा नहीं किया तो आप भूखे मर जाएँगे। इन्होंने अगर मक्का पैदा नहीं की तो आप भूखे मर जाएँगे। इन्होंने आलू पैदा नहीं किया तो आप भूखे मर जाएँगे। लिहाजा सरकार को सामने आकर किसानों की बात सुननी चाहिए, चाहे बिल वापस लो या ना लो, इन्हें संतुष्ट करके इन्हें इनके घर भेजो, इनकी बातें सुनो, ताकि ये जाकर अपने घर ये कह सकें कि हम एक महीना दिल्ली में रहे, पंद्रह दिन दिल्ली में रहे और आपके लिए ये एक आश्वासन लाए हैं। इस आश्वासन के सारे किसान फिर जी लेगा।
और फिर आपको वोट बड़ी खुशी से करके बूथ पर आपको मतदान करेगा, बटन दबाएगा, आपको सरकार बनाएगा। कभी किसान ने किसी का विरोध नहीं किया है, ये विरोध नहीं है, उसके जीवन मरण का प्रश्न चिन्ह है, इसलिए वो सड़क पर उतरा है। जरा अपने दिल पर ठंडे दिमाग से हाथ रखकर सोचिए कि आखिर देश का कृषि प्रधान देश का किसान की दुर्दशा का जिम्मेदार कौन है? जितना जिम्मेदार भाजपा है, उतनी ही जिम्मेदार कांग्रेस है। दोनों ने किसानों की दुर्दशा की बराबर अनदेखी की है। कांग्रेस सरकार रही तो उन्हें लॉलीपॉप हर बार लोन माफी का दिया गया। भाजपा सरकार आई तो दो हज़ार रुपया प्रत्येक दो तीन महीने के बीच में दिए जाएँगे, मतलब साल में आपको छह हज़ार रुपया पे किए जाएँगे। क्या है ये? छह हज़ार रुपया से अगर आपका पोस्ट पेड मोबाइल का कनेक्शन है तो उसका बिल है पाँच सौ रुपया प्रति मंथ। कौन सा ऐसा आदमी है जिसे पाँच सौ रुपया प्रति महीने दिए जाएँ और उसका भला हो जाएगा? ये लॉलीपॉप देना बंद कर दो, इनके हित की बात करो, गन्ने की बात करो, धान की बात करो, आलू की बात करो। हम आपको एक छोटी बात अभी आपके सामने मौजूद आए, आलू 40 से 50 रुपया प्रति किलो किस व्यक्ति ने नहीं खाया है? 50 रुपया वाला आलू किसान ने उस समय 2000 रुपया का बोरा लेकर किसान ने खेत में बोया है। एक आलू में पाँच पानी लगते हैं। अगर एक बीघे की आप लागत निकालोगे तो 2000 2000 लगभग 6 से 7000 रुपया आलू की एक बीघे की लागत होगी इस महँगाई के बीच में। और एक बीघे में जो अभी कच्ची सीजन का आलू होता है वो 10 बोरी से लेके 15 बोरी तक निकलता है, मतलब पाँच कुंटल से लेके सात कुंटल बीघे का होता है। अब वो आलू किसान का 12 से 14 रुपया बिकेगा। आठ हजार रुपया की लागत लगा के, और जब किसान का मार्केट में आएगा तो वो आलू मुश्किल से सात सौ आठ सौ रुपया प्रति क्विंटल बिकेगा। अगर दस कुंटल का हुआ है तो नौ हजार की लागत लगा के वो किसान फिर रोके घर जाएगा और सात हजार रुपया उस आड़त से या उस दुकान से लेके जाएगा। ऐसा कौन सा व्यक्ति है? ऐसी एक फसल आप हमें बता दो, बीस फसल वो बोता है तो उसमें सिर्फ एक फसल कामयाब होती है। ज्यादातर किसान कोल्ड स्टोर में अपना आलू छोड़ के घर चला आता है, उस पर आलू निकालने के लिए पैसे नहीं होते हैं। उस दिन किसी ने पूछा इस किसान से जाकर के आपने आलू क्यों नहीं कोल्ड स्टोर से निकाला? कोल्ड स्टोर का वो दिवालिया हो जाता है। कोल्ड स्टोर वाले उसके नाम ब्याज का पैसा लिख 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 लेते हैं और वो अगले साल तब तक वेट करते हैं जब तक वो घूम के उस कोल्ड में नहीं आ जाता है। और एक दिन वो बेचारा गरीब भूल कर उसी कोल्ड स्टोर में अपना आलू दोबारा फिर रख देता है और अगर अच्छा रेट आ जाता है तो वही कोल्ड स्टोर मालिक वो अपना पुराना वही खाता निकाल के उसका आलू बेच देता है और अपना पुराना चुकता बराबर कर लेता है। ये है किसान की असलियत, ये है किसान की सही बात। और इन सब पर सोचेगा कौन?
अरे सोचोगे आप, सत्ता आप सत्ता में आप हो, कांग्रेस के सिर पर ठीकरा फोड़ने से, आम आदमी पार्टी के सिर पर ठीकरा फोड़ देने से नहीं आप बच सकते हो। आपको वो सारी युक्तियाँ अपनानी होंगी जिससे किसान का विकास हो, जिससे किसान की बात हो। आप नहीं करोगे तो इसके जिम्मेदार आप होगे, हम नहीं जिम्मेदार होंगे। किसान की बात करने के लिए, किसान की बात सुनने के लिए आप आइए तो मैदान में निकलकर किसान आपको गले लगा लेगा, किसान आपकी सभी गलतियाँ भुला देगा और किसान फिर आपको सरकार बना कर देगा। लेकिन अगर आपने यही आलम रखा तो किसान आपको ज़मीन पर भी पटक देगा, आपकी सत्ता छीन लेगा और आप जहाँ थे वहीं फिर खड़े आएँगे, खड़े नज़र आएँगे। किसान में बहुत ताकत है, किसान की लिए जब आप काम करेंगे तो किसान निश्चित आपके लिए लड़ेगा, लेकिन जब किसान का आप बिल्कुल विरोध करेंगे तो किसान कभी सुनने वाला नहीं है। किसान किसी के कहने से नहीं काम करता है। आपने उससे कहा चुनाव से पहले कि हम छह हज़ार रुपया प्रति किसान देंगे, वोट पड़ने से चंद चंद दिन पहले आपने पहली किस्त रिलीज़ की। किसान ने आपको वो पूर्ण बहुमत दिया जो पूरा देश देखता रह गया, जहाँ कांग्रेस अपने सब कुछ तैयारी के मंसूबे धरे के धरे रह गई। उसने अपने सभी बाकायदा मिनिस्टरों के नाम भी फाइनल कर रखे थे कि हम सत्ता में आएँगे, हम इन लोगों को मंत्री बनाएँगे। लेकिन एक किसान ने सिर्फ़ आपके एक बात पर पूरा देश पलट दिया था, पूरा देश बदल गया था। जिस देश में साठ प्रतिशत लोग किसान रहते हो, साठ प्रतिशत लोग खेती से गुजारा करते हो, उस देश के किसान की ये बुरी हालत है कि आपके पास मिलने सरकार के पास सिर्फ़ दो चार संगठन गए थे, पचास से ज़्यादा संगठन उसके विरोध में गए थे। और आपने कल बड़े खुशी से यह कहा कि कुछ संगठन आए हैं जिन्होंने बिल की बड़ी तारीफ़ की है। लगातार कई न्यूज़ एजेंसीज ये चला रही हैं कि किसान इस बिल से बहुत खुश है। अरे बहुत खुश है तो ये चार लाख या क्या ऐसी की तैसी मराने आए हैं जो आप इस भीषण ठंड में सड़क पर खड़े होकर रोटी सेक कर खाकर और सड़क पर पड़े हुए हैं, कई बीमार भी हैं और इस पूरे आंदोलन में अब तक चार से पाँच किसान सोते मौत ही के मुँह जा चुके हैं। उस दिन एक बेचारा किसान रात को एक गाड़ी में सोया था, गाड़ी में आग लग गई, सीएनजी की गाड़ी थी, बेचारा उसी में जलकर भस्म हो गया। कहा तो यही जाया कि आंदोलन की भेंट चढ़ गया। उस दिन एक किसान एक्सीडेंट में बेचारा ट्रैक्टर पलट गया, वो मर गया। कहा तो यही जाएगा कि वो आंदोलन की भेंट चढ़ गया। कौन होगा इनके बच्चों का वारिस, कौन होगा इनके बच्चों का जिम्मेदार? ये आंदोलन ही तो खा गया इन सबको। तो भाइयों, एक बार फिर हम सरकार से अनुरोध करते हैं, बिनो एक बार फिर कहते हैं कि सरकार एक बार इस पर विचार करे, चाहे बिल वापस ले न ले, लेकिन एक बार इन गरीब किसानों के साथ बैठकर एक बार बात करे और इनकी बात पूरी तन्मयता से सुने। अगर ये बिल वापस चाहते हैं तो सरकार को बाकायदा बिल वापस ले लेना चाहिए और किसानों के एक प्रतिनिधि मंडल को बैठा कर उनसे विचार विमर्श कर एक नया बिल लाना चाहिए जिसमें उसके भी M S M R M S P का विशेष ख्याल रखा जाए। आलू की कीमत एक नियत हो, गन्ने की कीमत एक नियत हो, धान की कीमत एक नियत हो, और जब सब चीज नियत होगी तो आपको और आपके किसान को आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता है। मैं दावे के साथ कह सकता हूं।
ये सब जो आप दिन भर टीवी पर देखते हैं, दिन भर समाचारों में देखते हैं, ये असली खबरें नहीं है। असली खबरें हैं मिलेंगी तो आपको हम जैसे छोटे छोटे लोग दिखा रहे होंगे, जिन खबरों को देखना नहीं चाहते हैं आप, जिन खबरों का आप समर्थन नहीं करना चाहते हैं, जब तक आप उन्हीं लोगों को समर्थन करेंगे जो देश विरोधी बात करते हैं, देश में झगड़े फसाद की बात करते हैं, तो आपका यही हाल होगा, यही असर होगा। आपको खुलकर ऐसे लोगों के साथ आना चाहिए जो आपको सही खबरें, सही बातें आप तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं। आप सिर्फ उन लोगों को पसंद करते हो जो शाम को टीवी पे झगड़ा कराते हैं, फसाद कराते हैं, और वो बाहर निकल के वही सब लोग जो टीवी पे झगड़ रहे होते हैं, बाहर निकलकर चाय पीते हैं और बात करते हैं, और आप उस बेगुनाही की बातों में फंसकर अपने को समझते हो कि मैं हिंदू हूं, मैं मुस्लिम हूं, मैं सिख हूं, मैं ईसाई हूं। आपको याद होगा नाना पाटेकर ने एक मुस्लिम युवक की एक फिल्म में उंगली फोड़ी थी और अपनी उंगली फोड़ी थी, दोनों के ब्लड में कोई अंतर नहीं था। इस देश में हिंदू भी रहेगा, मुस्लिम भी रहेगा, सिख भी रहेगा और ईसाई भी रहेगा। फिर जब सब रहेंगे तो हम क्यों झगड़ेंगे? हम बात अपनी करेंगे, अपने किसान की करेंगे, अपने देश की करेंगे, अपने देश हित की करेंगे। जब हमें रोजगार मिलेगा, जब हमें काम मिलेगा, तभी हम आगे बढ़ेंगे। किसान को एमएसपी मिलेगी, किसान को सब कुछ मिल जाएगा, लेकिन नहीं मिलेगा कुछ भी तब तक इस देश का किसान खत्म हो चुका होगा। किसान आत्महत्या के लिए भागेगा, उसकी बेटी शादी के लिए बैठी रहेगी, उसका बेटा बिना पढ़े रह जाएगा, और जब बिना पढ़े रह जाएगा तो उसे कहीं काम नहीं मिलेगा, कोई देने वाला नहीं है। उसे उसका गन्ने का भुगतान समय पर दो, उसके बेटे की समय पर फीस जाएगी, उसकी बेटे की समय पर सगाई होगी, उसके बीमारी का समय पर इलाज होगा और वो पूरी जिंदगी जिएगा। आधे से ज्यादा किसान पचास साल की एज तक जाते जाते बुढ़ा हो जाता है, और जबकि सत्तर साल का नौजवान जो राजनीति करता है वो नौजवान बना रहता है। जो सत्तर साल का बूढ़ा आदमी राजनीति करता है उसके चेहरे की चमक फीकी नहीं होती है, लेकिन पचास साल का किसान, वही पचास साल का किसान उसके सामने खड़ा कर दो तो बुजुर्ग नजर आता है, बुढ़ा नजर आता है। वो पैंतीस रुपया की लोकसभा की किचन की थाली नहीं मिलती है उसे। जब वो सड़क पर जाता है तो पचपन रुपया की दाल फ्राई मिलती है उसे, जिस दाल को वो चालीस रुपया में मार्केट में बेच के आता है, पैंतीस रुपया में बेच के आता है। और ये कब तक चलेगा? जिस गेहूं को वो सोलह सौ से सत्रह सौ रुपया क्विंटल बेचता है, उसी गेहूं को वो जब आटा लेने दिल्ली जाता है या लखनऊ जाता है तो चालीस रुपया में एक किलो आटा थैली में लेके आता है। जिस गेहूं को वो जितना आटा खाता है शहर में जाकर, इतना गेहूं तो रास्ते में फैल जाता है। इतना गेहूं तो जो उसके गेहूं जब थ्रेसिंग हो रही होती है तो उसके यहाँ जो गरीब लोग आ जाते हैं उन्हें वो वैसे ही खुशी से दे देता है। वो किसान एक किलो आटा चालीस रुपया का लाके पेट भरता है तो उसे एमएसपी की बात क्यों नहीं याद आएगी?
जब आप एमआरपी के लिए लड़ते हो तो एमएसपी की लड़ाई गलत नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, किसान को जब ये बिल मंजूर नहीं है तो किसान से बैठ के बात करो, वो चंद नेताओं से बात मत करो, आप फिर भूल कर जाओगे। नेता किसी भी दल का, किसी भी संगठन का नहीं होता है। आप सरेआम सड़क पर आइए, आपके मिनिस्टर आए, कहीं कोई खतरा नहीं है। जहां भरी पंचायत, चाहे वो सिंधु बॉर्डर है, चाहे वो गाजीपुर बॉर्डर है, वहां किसानों के साथ बैठकर चर्चा कीजिए, इसमें क्या गलत है, क्या सही है, और बदल दीजिए ये पूरा सिस्टम और बदल दीजिए ये पूरा बिल। मिलते हैं जल्द ही फिर किसानों की बात लेकर, आप हमारे साथ बने रहें। स्पेशल Coverage News का अगर आपने आ, पेज लाइक नहीं किया तो पेज लाइक कर लें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लें और हमारी वेबसाइट www.specialcoveragenews.in हमारे साथ बने रहें। हम आपकी हर सच्ची खबर, नंबर हमारा नोट कर लें, nine eight nine one five four four five four five four five, double nine double nine four six nine one nine zero. दोनों नंबरों से किसी भी नंबर पर आप अपने से संबंधित अगर कोई हमें सूचना देंगे, अपने से परेशानी की कोई बात बताएंगे, हम आपके लिए हर समय तत्पर हैं और तैयार रहेंगे। और सही खबरों के लिए अगर आपने फिर नंबर नोट नहीं किया हो तो double nine double nine four six nine one zero पर आप किसी भी समय कॉल करिए, किसी भी समय आप अपना एसएमएस लिखिए, जो भी आपकी समस्या है हम आपको समाधान के लिए सरकार से, प्रशासन से, सबसे बात करने के लिए हर समय तत्पर हैं। आप हमारा साथ दें, हम आपके साथ हर जंग में लड़ाई लड़ेंगे। नमस्कार।